मल्टीबैगर रिटर्न बयालीस रुपए का भाव पहुंचा चार सौ उनतालीस रुपए, एक साल में एक लाख रुपए बन गए। दस दशमलव तीन तीन लाख रुपए फाइनेंशियल सेक्टर से जुड़ी company Ascom Leasing and Investments Ltd ने पिछले एक साल में निवेशकों को मालामाल कर दिया है। यह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में रजिस्टर्ड एक non banking financial company NBFC है। कंपनी ने अपने निवेशकों को पिछले एक साल के दौरान लगभग एक हजार परसेंट का रिटर्न दिया है। कंपनी के शेयर शुक्रवार को उन्नीस पर चार सौ उनतालीस दशमलव नौ शून्य रुपये पर बंद हुए हैं। एक लाख रुपए के बन गए चौदह दशमलव पाँच चार लाख रुपए। बता दें कि पाँच साल पहले कंपनी के शेयरों का भाव तीस दशमलव एक पाँच रुपया था, यानी कंपनी ने इस दौरान लगभग एक हजार तीन सौ चौवन दशमलव दो एक परसेंट का मल्टीबैगर रिटर्न दिया है। अगर किसी निवेशक ने उस समय एक लाख रुपए का निवेश किया होता तो अब तक यह बढ़कर चौदह दशमलव पाँच चार लाख रुपए हो गया होता। एक लाख रुपए के बन गए चौदह दशमलव छह छह लाख रुपए। वहीं तीन साल पहले कंपनी के शेयरों का भाव तीस रुपया था, यानी इस दौरान कंपनी ने निवेशकों को एक हजार तीन सौ छियासठ दशमलव तीन तीन परसेंट का मल्टीबैगर रिटर्न दिया है। अगर किसी निवेशक ने तीन साल पहले स्टॉक में एक लाख रुपए का निवेश किया होता तो यह अब बढ़कर चौदह दशमलव छह छह लाख रुपए हो गया होता। बावन सप्ताह का उच्चतम स्तर चार सौ चालीस रुपया। दूसरी ओर 8 मार्च 2022 को कंपनी के शेयरों का भाव बयालीस दशमलव पाँच पाँच रुपया था, यानी इस दौरान कंपनी के शेयरों ने निवेशकों को नौ सौ तैंतीस दशमलव आठ चार परसेंट का मल्टीबैगर रिटर्न दिया है। इसलिए एक साल पहले स्टॉक में किए गए एक लाख रुपए का निवेश अब बढ़कर दस दशमलव तीन तीन लाख रुपए हो गया होता। स्टॉक के बावन सप्ताह का उच्चतम स्तर चार सौ चालीस रुपए है, जबकि स्टॉक के बावन सप्ताह का निम्नतम स्तर तैंतीस दशमलव चार शून्य रुपये है।